बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो मेडिसिन में हमारा टॉपिक है ये that is called as emergency condition कि कभी-कभी हमारे पास हॉस्पिटल में इमरजेंसी की सिचुएशंस आ जाती हैं, या वैसे भी कभी अगर हम देखें तो रोड साइड पे या कहीं पे भी कोई भी इमरजेंसी होती है, इसका मतलब ये होता है कि कोई भी पेशेंट आपके पास है वो क्रिटिकल हालत में है, यानी कि अगर उसको in with in time manage ना की गई सिचुएशन तो पेशेंट जो है वो एक्सपायर हो सकता है। इस तरह की सिचुएशंस को हम इमरजेंसी कंडीशंस कहते हैं। डिफरेंट टाइप्स की होती हैं, जैसे कि किसी को कार्डियोवास्कुलर की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, किसी को रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं जिसमें पेशेंट जो है क्रिटिकल कंडीशन में होता है। उनमें से एक कंडीशन है ब्लीडिंग। अब ब्लीडिंग यानी कि खून बहना, और सीवियर ब्लीडिंग भी एक इमरजेंसी कंडीशन है कि बहुत ज़्यादा खून बह जाए किसी ह्यूमन बीइंग का, किसी पेशेंट का, तो that is the severe bleeding case जो कि एक इमरजेंसी कंडीशन है। इसको विद इन टाइम मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। डिफरेंट तरीके की ड्रग्स हमारे पास अवेलेबल हैं, जैसे कि vitamin k है, एपिनेफ्रिन, नॉर एपिनेफ्रिन, ये बॉडी के बायोमोलिक्यूल्स भी हैं और हमारे पास ड्रग फॉर्म में भी आते हैं जो डिफरेंट इमरजेंसी कंडीशंस जैसे कि सीवियर ब्लीडिंग को मैनेज करते हैं। हमारा जो आज का बेसिक टॉपिक है वो vitamin k है कि बेसिकली vitamin k क्या करता है कि हमारे ब्लड में जो क्लॉटिंग है वो vitamin k करवाता है। किस तरीके से करता है, बेसिकली इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है। It promotes the hepatic synthesis of clotting factors, जैसे कि क्लॉटिंग फैक्टर 2, क्लॉटिंग फैक्टर 7, 10। हमारे बॉडी में, हमारी ब्लड में डिफरेंट क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं जो ब्लड की क्लॉटिंग करवाते हैं। vitamin k बेसिकली लिवर में जाके इन सब क्लॉटिंग फैक्टर्स की सिंथेसिस करवाता है ताकि हमारा ब्लड जो ब्लीडिंग हो रही है वहां पे क्लॉट बन जाए और ब्लीडिंग स्टॉप हो जाए। तो इन पिक्चर्स में देखें vitamin k हमारे पास एक तो ये टैबलेट फॉर्म में अवेलेबल है जो कि 100 माइक्रोग्राम की है, इसके अलावा इंजेक्टेबल्स में आता है विटामिन। तो डोजेज फॉर्म एंड स्ट्रेंथ की बात करें, टैबलेट की जहां तक बात है 100 माइक्रोग्राम में भी आती है और 5 मिलीग्राम में भी टैबलेट्स अवेलेबल है। इंजेक्टेबल में बात करें, इंजेक्शन इमल्जन की फॉर्म में 2 मिलीग्राम पर एमएल भी है, 10 मिलीग्राम पर एमएल में भी अवेलेबल होती है vitamin k. इंडिकेशंस यानी कि ऐसी कौन सी बीमारियां हैं, ऐसी कौन सी हालात हैं, सिचुएशंस हैं जिनमें vitamin k use होती है। सबसे पहली बात तो न्यूट्रिशनल सप्लीमेंटेशन है, यानी हमारी ग़िज़ा के तौर पे इस्तेमाल की जाती है। मर्दों में 120 मिलीग्राम पर डे पर ओरल यानी कि टैबलेट की फॉर्म में खा सकते हैं मर्द, 120 मिलीग्राम पर डे की रिक्वायरमेंट है। ख़वातीन में 90 मिलीग्राम पर डे की रिक्वायरमेंट होती है। एज अ न्यूट्रिशनल सप्लीमेंटेशन खाई जाती है। इसके अलावा जो मेडिकल कंडीशन है that is called as hypoprothrombinaemia. देखें हमारे पास होता है प्रोथ्रोम्बिन। अब प्रोथ्रोम्बिन क्या है? प्रोथ्रोम्बिन जो होता है वो एक हमारे पास एंजाइम है, सॉरी हमारे पास एक प्रोटीन है या एक हार्मोन है जो ब्लड क्लॉटिंग करता है। अगर किसी पेशेंट में हाइपोप्रोथ्रोम्बिनीमिया हो जाए, यानी कि ब्लड के अंदर प्रोथ्रोम्बिन की कमी आ जाए, तो जाहिर सी बात है कि जो प्रोथ्रोम्बिन का क्लॉटिंग का काम था वो तो अब कम हो जाता है, लिहाजा ब्लीडिंग के चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं या ब्लीडिंग कभी-कभी हो भी जाती है। अब क्या करते हैं ऐसी सिचुएशंस में vitamin k use होती है 2.5 mg से लेके 10 mg तक पर ओरल भी इस्तेमाल की जाती है और सबक्यूटेनियस इंजेक्शन भी यूज़ होते हैं इस कंडीशन में, ताकि ब्लीडिंग स्टॉप की जाए, ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर्स बढ़ा दिए जाएं। इसके अलावा कभी-कभी वारफरिन जो है एक ब्लड थिनर है, ड्रग है, ओवरडोज हो जाती है उसकी। वारफरिन की ओवरडोज को रिवर्स करवाने के लिए, ताकि जो वारफरिन में अगर ओवरडोज हो जाती है तो ब्लीडिंग है, अगर माइनर ब्लीडिंग है यानी कि थोड़ी थोड़ी ब्लीडिंग हो रही है तो 2.5 टू 5 mg पर ओरल एक बार vitamin k जो है दे दी जाती है, उससे ब्लीडिंग स्टॉप हो जाती है, वारफरिन के इफेक्ट्स ख़त्म हो जाते हैं क्योंकि vitamin k वारफरिन का एंटीडोट है। लेकिन अगर मेजर ब्लीडिंग केस यानी बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है तो 5 mg to 10 mg intravenously फिर हमें vitamin k देना पड़ता है। और एक बहुत ही अहम बात यहाँ पे कि vitamin k जब इंट्रावीनसली देते हैं उसकी इन्फ्यूजन किस तरीके से होती है बहुत ज़रूरी है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो 50 ml IV fluid में इसको जो है हम डाइल्यूट करते हैं और ये 20 मिनट्स में हम देते हैं, यानी डायरेक्टली कभी नहीं लगा देते। vitamin k की एडमिनिस्ट्रेशन स्पेसिफिकली इंजेक्टेबल फॉर्म में उसको डाइल्यूट करना और जो है 20 मिनट्स में यानी कि एक लॉन्ग पीरियड में देना लाजमी है, नहीं तो बहुत सीवियर काइंड ऑफ रिएक्शंस हो जाते हैं। वार्निंग्स हैं ये vitamin k के हवाले से कि सीवियर रिएक्शंस में फैटेलिटीज हो जाती हैं, पेशेंट एक्सपायर हो सकता है because of the severe reactions अगर आप इंट्रावेनसली इसको एडमिनिस्टर करते हैं। इसके अलावा हाइपर सेंसिटिविटी हो किसी को, एनाफाइलेक्सिस या शॉक, कार्डियक रेस्पिरेटरी अरेस्ट, मुख्तलिफ तरह के रिएक्शंस हो सकते हैं अगर आपने vitamin k इंजेक्ट करना है तो आप डाइल्यूट करके इंजेक्ट करते हो, कभी भी डायरेक्टली नहीं लगा देते vitamin k. फिर इंट्रावेनस या intramuscular reactions with first dose भी हो जाते हैं if there is no prior exposure to the phyto phytonadione, जो फाइटोनाडायोन ड्रग है vitamin k की, यानी vitamin k को हम फाइटोनाडायोन भी कहते हैं इन द ड्रग फॉर्म। तो कभी कभी हो जाते हैं फर्स्ट डोज अगर आप किसी को लगाते हो उसको इस तरह के रिएक्शंस हो जाते हैं। लिहाजा जब भी vitamin k इंट्रावीनसली देनी होती है तो उसको डाइल्यूट करके दिया जाता है, विदाउट डाइल्यूशन बोलस फॉर्म में vitamin k नहीं लगाई जाती। कॉन्ट्राइंडिकेशन है हाइपर सेंसिटिविटी किसी को है, कभी भी vitamin k नहीं यूज़ करते, बहुत सीवियर फैटेलिटीज हो सकती हैं। एडवर्स इफेक्ट्स भी आ जाएं तो एनाफाइलेक्सिस यानी कि शॉक की कंडीशन, डिज्निया सांस लेने में मसला, सायनोसिस है, erythematosus skin eruptions, pruritus, hypotension, injection site reaction और इसके अलावा बहुत सारे इसके एडवर्स इफेक्ट होते हैं। ख़ास करके अगर आपने इंजेक्टेबल फॉर्म में विटामिन के सो, ये एक बेसिक इन्फॉर्मेशन थी अबाउट vitamin k कि हमारे बॉडी के अंदर एक विटामिन है लेकिन उसको एज अ ड्रग भी इस्तेमाल किया जाता है और मुख्तलिफ़ तरह की कंडीशंस में इस्तेमाल किया जाता है। तो इमरजेंसी कंडीशन में जो आज हमने डिस्कस किया है सीवियर ब्लीडिंग है, इसके अलावा मजीद आने वाली वीडियोस में हम मजीद सीवियर कंडीशंस को एलेबोरेट करके उनका फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही, शुक्रिया।